ततकाल न्यूज लाइफ के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन प्रिस कीजिए नमस्कार मैं हुस्वनिका और आप देख रहे हो ततकाल न्यूज लाइफ कोरोना की तीसरी लेहर का खत्रा अभी टला नहीं है खास कर त्योहारी सिजन के चलते कोरोना संक्रमन का खत्रा बढ़ गया है दो हफ्ते पहले महाराश्र में खत्म हुए गनेश उस्व के बाद आर्थिक राजदानी मुंबई से कोरोना से डरने वाले आकड़े सामनी आ रहे है बुधभार को मुंबई से कोरोना के 624 नए मामले सामनी आ है पिछले 84 दिनों में ये सबसे बड़ा आकड़ा है सोंवार को BMC ने बॉंबे हाइकोर्ट को बताय कि टीका करन अभियान सूचारू रूप से आगे बढ़ रहा है और अब टीको की कोई कमी नहीं है BMC ने कहा कि बीमारी की तीसरी लहर फिलाल नहीं आ रही है हाला कि ये भी खा जा रहा है कि मामलों में इजावासे इंकार नहीं आ जा सकता है BMC के अतिरिक्त नगर आयुक्त सुरेश काकानी ने अंग्रेजी अगबार हिंदुस्तान टाइम से बादचीत करते हुए कहा शहर में हाला अभी बहुत ठीक है हम केस लोड को बहुत अच्छी तरह से संभालने में सक्षम है और मामले को संभालने के लिए परियाप्त स्वास्त बुन्यादी धाचा है हाला कि कोरोना के बढ़ते मामलों को पूरी तरह से खारिज नहीं कर सकते महाराश्य में बुधार को कोरोना संक्रमन के 2846 नहीं मामले सामने आये है और 90 मरीजों की मौत हो गई है राज्य के स्वास्त विभाग के एक अधिकारी नहीं ये जानकारी दी महाराश्य में कोविड-19 के नहीं मामलों में मामुली वुरुद्धी हुई है लेकिन मंगलवार के तुलना में मुरुत्यकों की संक्या में खासे वुरुद्धी हुई है मंगलवार को राज्य में संक्रमन के 2401 नहीं मामले सामने आये थे और 49 मरीजों के मौत हुई थी अधिकारी ने बताये कि नहीं मामले के साथ ही महाराष्ट में संक्रवितों की संख्या बढ़कर 65,67791 हो गई है वही मृतकों की संख्या 1,49,362 हो गई है राज्य में अब तक 63,91,662 मरीज स्वस्त भी हुए है और 33,181 मरीजों का इलाज चल रहा है